इस धर्ती पर जितने अलग तरह के इंसान रहते हैं उतने ही अजीबो गरीब जानवर भी पाये जाते हैं कुद्रत ने इस धर्ती पर मोजूद हर एक प्रानी को कोई ना कोई खास गुन जरूर दिये है जरीले जू भी इसी का जीता जाकता हुदारन है धर्ती पर बहुत हैसे जरीले जीव है जिनके विशेले पन का आपको अंदाजा भी नहीं होगा कुछ जू तो देखने में इतने सुन्दर होते है कि उनको देखकर कोई भी इस बात को नहीं मानेगा कि ये बेहत जरीले भी हो सकते है हम आपको धर्ती पर पाये जाने वाले छे जरीले जानवरों के बारे में बताने जा रहे है तो बने रहे ये वीडियो के एंड तक ये जरीले जीव इतने खतरनाक होते है कि मिंटों में किसी भी इंसान को मोत की निन सुला सकते है जापान, चेन, फिलिफिंस और मेक्सिको में पाये जाने वाली इस मचली के बीतर साइनाइड से भी खतरनाक ज़र होता है दिखने में ये मचली बेहत सुन्दर है लेकिन इसकी सुन्दरता के बावजुद भी कोई इसे अपने घर के एक्वरियम में रखने की बात सपने में भी नहीं सोचता है हाला कि लोग इसे खाते भी है लेकिन पकाने से पहले साउधानी के साथ इसकी सपाई की जाती है स्नेल आम तोर पर पॉईजनस नहीं होते लेकिन ये बात मार्बर्स कौन स्नेल पर लागू नहीं होती मार्बर कॉन स्नेल अपने शिकार पर हमला करने के लिए अपने हारपुन जैसे सुन्ड का इस्तेमाल करता है और निरो टॉक्सिन जर चोड़ता है ये अपने घातक हारपुन का उपयोग शिकार को बेहोश करने के लिए करता है और शिकार को खा जाता है इसका जहर दूसरे प्राणियों को पहले अंधा बनाता है फिर सांस गड़ बढ़ाने लगती है लखवा पड़ता है और अंत में मोत हो जाती है मार्बर स्कॉन स्नेक के जहर के लिए अभी तक कोई एंटिविनम अवैलेबल नहीं है इसलिए यदि आप समुन्दर में कही एजीव को देखते है तो दुरी बना लिजिए नमबर फोर डेट स्टॉकर स्कॉर्फियोन धानी रंग और चमक वाले डेट स्टॉकर बिच्चू मिड नॉट आफरिका और एस्टर्ण एशिया में पाय जाते है देखने में ये बिच्चू उतने जरीले नहीं लगते लेकिन इसके डंग से इंसान सिधे मोत के दर्वाजे पर पोड़ जाता है इसका डंग तेज दर्थ पैदा करता है और कुछी मिंटों के भीतर रेस्पिरेटरी सिस्टम को धराशाई कर देता है दिल के मरीज और एलर्जी के रोगी तो इसके डंग से तूरंट निडाल हो जाते है इस जली फिश को सबसे विशेला जिव माना जाता है एशिया और आस्टलिया के समुन्दर में पाय जाने वाली बॉक जली फिश करीब करीब पार दर्शी होती है पानी में इसे देखना नामुनकिन सा होता है बॉक्स जली फिश लेमेटो साटस पैदा करती है ये जहर तूरंट दिल पर हमला करता है इसके काटने के बाद शिकार वही दम तोड़ देता है नॉमबर टू ब्ल्यू स्पॉट ऑक्टोपस इस ऑक्टोपस का आकार टेबल टेनिस की बॉल के बराबर छोटा होता है ये आसानी से मुट्टी में आ सकता है लेकिन ऐसा करने की जुर्ण थर्गिज न करे आस्टिलिया, जापान, इंडोनेशिया, फिलिपिंस और पॉपवा निव गिनी में पाये जाने वाले ब्ल्यूरिंग ऑक्टोपस का जहर भी आको और रेस्पिरेटरी सिस्टम को नाकाम कर देता है अच्छे और बूरे कामों के लिए बदनाम कीकोब्रा को सबसे गतक जीनि माना जाता है फन वाला ये नाद भारत और चिन के जंगलों में पाया जाता है किन कोब्रा में काल्डियो टॉक्सिन और सिनप्क्री निरो टॉक्षिन नामत जहर पाया जाता है कोब्रा सापके डस्ते ही बोडी का नियरो सिस्टम काम करना बंद कर देता है इंसन के लंग्स और हार्ड भी काम करना बंद कर देता है इसके बाद इंसन को लक्वा मार जाता है किंग कोब्रा का जहर इतना खतरनाक होता है कि इससे आखों की रोशनी चली जाती है कोब्रा का डंक बेहत विशेला और दर्दनाक होता है कोब्रा का डंक खाने वाले जिव बहुत जल्दी दम तोड़ देते है कोब्रा स्नेक अगर इंसन को भी काट लेता है तो इसके बाद इंसन की भी मोत हो जाती है तो दोस्तों इन में से आपका फेवरेट कौन सा है कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो पसंद आने पर लाइक कर देना और साथ ही अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चलिए मिलते हैं हमारे नए वीडियो के साथ